नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका LERNIFY के यूट्यूब चैनल में। ये है अपने मध्यकालीन भारतीय इतिहास की सीरीज़, जिसमें आज हम देखने वाले हैं शाहजहां के बारे में, जो कि एक और मुगल साम्राज्य का एक राजा है। ठीक है, वैसे सबसे पहले मैं आपसे क्षमा प्रार्थी, क्योंकि कल मैं ये लेक्चर अपलोड नहीं कर पाया, क्योंकि मैंने जो कल लेक्चर अपलोड सॉरी मैंने रिकॉर्ड तो कर लिया था, मगर जब मैं उसे एडिट कर रहा था उस वक्त वो डिलीट हो गया, उसकी वजह से मैं अपलोड नहीं कर पाया। तो आज फिर से मैं इसके रिकॉर्ड करके आज अपलोड करने वाला हूँ। ठीक है, तो इसके लिए माफ़ी सबसे पहले। और चलिए शुरू करते हैं आज अगले मुगल बादशाह के बारे में, जिसका नाम है शाहजहां। ठीक है, सब पिछले वाले लेक्चर में हमने देख लिया था जहांगीर के बाद, जहांगीर के बारे में, और जहांगीर के बाद में उसका पुत्र होता है खुर्रम, और खुर्रम बनता है शाहजहां के नाम से राजा। ठीक है, इसका जन्म हुआ होता है लाहौर में पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में इसका जन्म होता है लाहौर में। इसकी माँ भी एक हिंदू राजकुमारी ही हुआ करती थी और बड़ा प्रतिभाशाली व्यक्ति ये हुआ करता था शाहजहां। देखिए, मेवाड़ से संधि करने कौन जाता है? शाहजहां ही जाता है मेवाड़ से संधि करने। हमने कल देखा था औरंगजेब के काल में, है ना, सॉरी जहांगीर के काल की जो है एक बड़ी उपलब्धि भी थी वो। ठीक है, उसका जो विवाह होता है वो होता है मुमताज महल से। मुमताज महल जिसका असली नाम हुआ करता था अर्जुमंद बानो बेगम, इसे मुमताज महल के नाम से ही वैसे हम लोग जानते हैं। ये बेटी हुआ करती थी आसफ खां की, ठीक है ना, आसफ खां नाम का एक व्यक्ति था, उसकी बेटी हुआ करती थी मुमताज महल, इससे उसकी शादी हो जाती है। और परंतु देखिए, नूर जहां के बारे में मैंने आपको बताया था जब मैं आपको जहांगीर पढ़ा रहा था, तो नूर जहां की बेटी होती है, उसका विवाह हो जाता है शहजादा शहरियार के साथ, जो कि शहजादा खुर्रम का भाई होता है। इसकी वजह से नूर जहां किसका पक्ष लेती है? नूर जहां पक्ष लेगी शहरियार का, और आसफ जहां किसका पक्ष लेगा? आसफ खां जो है वो किसका पक्ष लेगा? आसफ खां पक्ष लेगा खुर्रम का। इसी वजह से देखिए दरबार में गुटबंदी शुरू हो जाती है और नूर जहां का जो है वहाँ पर प्रभाव भी थोड़ा रहता है, और इसकी वजह से ये दुखी हो जाता है। और जब शाहजहां को मैंने पिछले लेक्चर में पढ़ाया था कि शाह अब्बास के विरुद्ध भेजा जाता है, तो शाह शाहजहां जो है वो मना कर देता है कि मैं नहीं जाऊंगा बापू, आप जाने और आपका काम जाने, मैं नहीं जा रहा लड़ाई करने। इसकी वजह से हमने देखा था कि कंधार इनके हाथों से भी निकल जाता है। <clears throat> जब सोलह सौ सत्ताईस में जहांगीर की मृत्यु हुई तो सिंहासन पर बिठाने के लिए क्या हुआ, नूर जहां जो थी वो तो आ, किसका पक्ष ले रही थी? शहरयार का, क्योंकि ये इसका जमाई था। और आसफ खान किसका पक्ष ले रहा था? शाहजहां का, क्योंकि ये इसका जमाई था, है ना। इसलिए ये दोनों एक दूसरे का पक्ष उस काल में लिया करते थे। और शाहजहां उस टाइम पर राजधानी में उपलब्ध नहीं था, वो दक्षिण भारत में था, और उस खबर पहुंची, वो जब तक आया तब तक किसी न किसी को तो बादशाह बनाना ही था, क्योंकि गद्दी जो है वो खाली नहीं छोड़ी जा सकती। इसलिए क्या किया गया कि जो शहजादा खुसरो था उसका बेटा जो था the power बख्श, the power बख्श को जो है कार्यकारी राजा बना दिया गया। जैसे अभी नहीं कार्यकारी प्रधानमंत्री बना दिया जाता है, उसी प्रकार से the power बख्श जो था उसको कार्यकारी बादशाह बना दिया जाता है।
उसके बाद में जब वहाँ से शाहजहां आ जाता है तो शाहजहां का राज्याभिषेक कर दिया जाता है बड़ी औपचारिकता के साथ। और उसके बाद से ही नूरजहाँ जो है वो तो अपना काम धाम राजनीति छोड़ देती है और अपना शांति में टाइम बिताने लगती है। उसके बाद में जो शहरयार था उसको बंदी बना लिया जाता है। क्यों बना लिया जाता है? क्योंकि ये राजगद्दी का दूसरा एक प्रतिद्वंदी था और ये शाहजहां नहीं चाहता था कि आगे जाके ये फिर से जो है मेरा विद्रोह, मेरा विरोध करे और सल्तनत में विद्रोह कर दे, इसलिए शहरयार को बंदी बना लिया जाता है, ठीक है। और जो the power बख्श होता है उसको बोल दिया जाता है बेटा अब आपका काम हो गया, आप एक काम करो, आप फारस चले जाओ, वहाँ जाके एंजॉय करो। तो इसको फारस भेज दिया जाता है और इस प्रकार से the power बख्श जो है उसकी जान बच जाती है। और थोड़े दिनों बाद में 1645 में नूर जहाँ जो है उसकी मृत्यु हो जाती है। तो इस प्रकार से शाहजहाँ का राज्याभिषेक हो जाता है। देखिए ये है शाहजहाँ, ठीक है। अब देखिए शाहजहाँ राजा बनने के बाद में सबसे पहले क्या करता है, जो बुंदेला राजपूत होते हैं उनके विद्रोह का सामना इसे करना पड़ जाता है। बुंदेला राजपूत कौन थे? बुंदेला राजपूत याद कीजिए, जब मैं आपको अकबर के बारे में पढ़ा रहा था तब मैंने आपको बताया था कि अबुल फजल की हत्या करवा देते हैं, यही बुंदेला राजपूत जो है यही हत्या कर देते हैं सलीम के कहने पर, है ना। वही बुंदेला राजपूत वीर सिंह बुंदेला, उसका बेटा हुआ करता था जुझार सिंह। ये जुझार सिंह क्या कर लेता है, ये जो भी मुगल प्रदेश हुआ करते थे उन पर आक्रमण करके विद्रोह की धमकी ये दे देता है शाहजहां को। और फिर शाहजहां इस शाही सेना के साथ उस पर हमला किया जाता है शाहजहां के द्वारा, तो फिर ये आत्मसमर्पण कर देता है और हर्जाने के रूप में पैसे भी दे देता है कि चलो कोई बात नहीं, आ, मैं मैंने गलती करी, मुझे माफ़ी दो और ये पैसा रखो आप। तो इससे पैसा ले लिया जाता है बहुत सारा और इसे माफ़ कर दिया जाता है और इसे चार हज़ार जो है उसका मनसबदार भी बना दिया जाता है कि चार हज़ार जात और सवार का खर्चा चलाने के लिए इसे जागीर दे देते हैं कि जा भाई इतने खर्चा चलाने के लिए तुझे हम जागीर दे रहे हैं, अब जो है ये विद्रोह तो मत करियो, ठीक है। मगर जुझार सिंह जो है कहाँ मानने वाला था, तो जुझार सिंह ने एक बार क्या हुआ, फिर से एक बार विद्रोह कर दिया और इस बार जो है इनको माफ़ नहीं किया गया, इसका पीछा किया गया। पीछा करते करते ये गोंड प्रदेश में चला गया और वहाँ जाके वहाँ पर गोंड लोग जो थे उससे एक अकस्मात ही झड़प हो जाती है ना चाहते हुए भी, और झड़प में ये जुझार सिंह मारा जाता है। इस प्रकार से बुंदेला राजपूतों का विद्रोह जो है वो हो जाता है शाहजहां के काल में और इसको दबा दिया बाद में जाता है। अब होता है खाने जहां लोदी। खाने जहां लोदी क्या होता है कि दक्षिण भारत का जो गवर्नर हुआ करता था वो खाने जहां लोदी ही हुआ करता था। इसको वहाँ का प्रधान सेनापति और राज्यपाल नियुक्त करके रखता है शाहजहां, ठीक है। ये बंदा वहाँ पर क्या करता है, अहमदनगर, मैंने आपको बताया था बहमनी साम्राज्य के अवशेषी राजे अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा, बरार, बीदर, है ना, तो उनमें से ये अहमदनगर के साथ मित्रता कर लेता है और विद्रोह कर देता है। अब क्या होता है, शाहजहां को जब पता लगता है तो सोलह सौ उनतीस ईस्वी में शाहजहां युद्ध का नेतृत्व करने के लिए दक्षिण की ओर रवाना हो जाता है कि भाई मैं जाता हूँ, मैं देखता हूँ इसको खाने जहां लोदी को, तो ठीक है। अब क्या होता है, खाने जहां लोदी के साथी होते हैं एक तो शाहजी भोसले और एक कालूजी भोसले।
ये लोगों ने इसको उकसाया होता है विद्रोह करने के लिए। अब जैसे ही मुगलों की सेना आती है, ये शाहजी भोसले कालूजी भोसले तो आत्मसमर्पण कर देते हैं मुगलों के सामने कि हम तो आपकी, देख कालूजी गाय कहते हैं भाई हम तो आपकी काली गाय हैं, हमें तो आप कर दो माफ़, अरे ये बंदा जो है हमने कुछ नहीं करा, इसने करा सब कुछ, ठीक है। अब खाने जहाँ लोधी क्या करता है, वो जाता है बीजापुर के पास में और फिर जाता है बुंदेलखंड के पास में। अब ये लोग भी मना कर देते कि भाई शाही सेना है, कौन लड़ेगा भाई, भारत का मतलब इतने बड़े साम्राज्य का एक राजा है बादशाह, उससे हमारे लड़ने की कहाँ औकात है, हमारी छोटी सी सल्तनत है। ये लोग भी मना कर देते हैं कि भाई हम लोग भी तेरी कोई सहायता नहीं कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> इसलिए क्या हुआ कि जो खाने जहाँ लोधी है फिर कालिंजर के किले के निकट युद्ध करता हुआ ये मारा जाता है। यानी जो इसके पहले दोस्त थे, देखिए वो आपने एक मीम नहीं देखी होगी कि वो इधर से मार के जाता है फिर उसका दोस्त दरवाज़ा बंद कर देता है, वही वाली बात है कि वो दोस्त ने पहले तो इसको बोल दिया जा मार के आया और फिर दरवाज़ा बंद कर दिया। तो इस इस प्रकार से देखिए दूसरों के कंधे पर बंदूक रख के कभी आपको जीवन में नहीं चलानी चाहिए। जितनी आपकी क्षमता है, जितनी आपकी औकात है, आप उसके अनुसार कार्य कीजिए, किसी दूसरे के भरोसे कोई कार्य नहीं कीजिए। देखिए ये गलती करी खाने जहाँ लोधी ने और इसी वजह से ये मारा गया। इस प्रकार से खाने जहाँ लोधी का विद्रोह जो था उसको भी दबा दिया गया। अब जो है 1630 ईस्वी में अकाल पड़ता है। इसमें इतनी सी बात याद रखने वाली है कि 1630 ईस्वी उसमें गुजरात और खानदेश जो है ना वहाँ पर अकाल पड़ जाता है और महामारी भी उस काल में आ जाती है और गांव के गांव पूरे नष्ट हो जाते हैं, जहाँ देखो वहाँ मौतें होती रहती है। अब देखिए कोई तो इतिहासकार है वो कहते हैं कि जो सरकार है यानी कि बादशाह था उसने ठीक से मैनेज नहीं करा उसको, और कुछ जो है वो कहते हैं कि नहीं बादशाह ने ठीक ढंग से मैनेज करा, बल्कि भंडारे वगैरह लगवाए थे और जो कर था लगान, वो लगान भी माफ़ कर दिया था। इस प्रकार से ये थोड़ा चलता रहता है इतिहासकारों के बीच में, हमें इसमें पढ़ना नहीं है। इतना याद रखिए कि शाहजहां के काल में 1630 ईस्वी में एक अकाल पड़ गया था, कहाँ? गुजरात और खानदेश में, ठीक है। अब चलते हैं आगे। अब एक कैरेक्टर से मैं आपको आपका इंट्रोडक्शन करवाने वाला हूँ, ये है मुमताज़ महल। देवियों सज्जनों स्वागत कीजिए मुमताज़ महल का। तो ये मुमताज़ महल देखिए समय समय पर मैं आपका कुछ डिफरेंट जो कैरेक्टर होते हैं इतिहास में जिनके बारे में थोड़ा जानना चाहिए उनका मैं आपसे इंट्रोडक्शन करवाता रहता हूँ। जैसे पहले मैंने आपसे मलिक अंबर का, फिर महमूद गवां, है ना, महमूद बेगड़ा, इस प्रकार से मैंने आपका बहुत सारे लोगों के साथ ऐसे ही आपका इंट्रोडक्शन करवाया। थोड़ी दो थो, पिछले लेक्चर में मैंने आपका नूर जहाँ से करवाया था, इस बार मैं आपका इंट्रोडक्शन करवा रहा हूँ मुमताज़ महल से। मुमताज़ महल कौन थी? मुमताज़ महल हुआ करते थे शाहजहाँ की बेगम, शाहजहाँ का प्यार मोहब्बत हुआ करती थी मुमताज़ महल। और ये आसफ खां की बेटी हुआ करती थी। आसफ खां वही जो इसे सुल्तान बनाना चाहता, बादशाह बनाना चाहता था शाहजहाँ को, ठीक है।
तो ये बड़ी ही देखिए ये एक दूसरे से बड़ा प्यार भी करते हैं और ये बड़ी सुंदर भी होती है। सुंदर होने के साथ साथ देखिए ये सूरत तो होती है, सीरत की भी अच्छी होती है। अगर बुरा समय भी है तो भी ये अपने पति का साथ उसमें देती है और ये अपने पति का साथ तो देती ही है। देखिए फिर व्यक्तित्व भी इसका बहुत अच्छा होता है, गरीब लोगों की सहायता भी ये ये किया करती थी। और जब इसकी मृत्यु हो जाती है सोलह सौ इकतीस ईस्वी में, तो इसकी याद में जो है तो वो ताजमहल बनाया जाता है शाहजहां के द्वारा। ताजमहल जो है वो है आगरा में, ये है ताजमहल और ये है अपनी मुमताज महल, अपनी मतलब शाहजहां की मुमताज महल है जी। तो देखिए जितना जितने सुंदर ये हैं उतना ही सुंदर ताजमहल बनवाया शाहजहां ने, ठीक है। अब चलते हैं आगे, पानी पी लूँ एक बार। अब देखिए शाहजहां और पुर्तगाली लोग, इनकी बिल्कुल भी नहीं बनती थी। वो कहते हैं ना छत्तीस का आंकड़ा इनका चला करता था। पर क्या करें, बापू के काल में ये लोग इसके दरबार में भी आए थे, मुगल दरबार में भी आए थे। जैसे हमने देखा विलियम फिंच हो गया है, सर थॉमस रो हो गया, इस प्रकार से इसके दरबार में भी आए थे, जहांगीर के दरबार में। तो उस काल में क्या हुआ था कि इन लोगों को यहाँ पर गिरजाघर बनाने का, यानी कि इनका चर्च बनाने की, और साथ ही साथ इनको अपनी फैक्ट्रीज लगाने की छूट दे दी गई थी बादशाह के द्वारा। तो ये बंगाल में ज़्यादातर उस काल में फिर ये रहा करते थे। और देखिए यूरोपीय में सबसे पहले भारत में पुर्तगाली ही आते हैं और सबसे लास्ट में भारत से पुर्तगाली ही जाते हैं, जब गोवा को हम लोग इनसे छीन लेते हैं, ठीक है। ये जब हम यूरोपियों का आगमन पढ़ेंगे तब और इनके बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। अभी ये जानते हैं कि हुगली नगर जो है वहाँ पर ही इन पुर्तगालियों की एक कारखाना इनका हुआ करता था। हुगली देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार कहाँ है। ये है पश्चिमी बंगाल जो है उसका मैप अपना आज का, ये पूरा भारत का मैप है, यहाँ पर देख लीजिए, ये पश्चिमी बंगाल है यहाँ पर। और पश्चिमी बंगाल में ये वाला जो क्षेत्र है ये है हुगली। तो यहाँ पर इन पुर्तगालियों की हुआ करती थी फैक्ट्री, कारखाना इनका यहाँ पर हुआ करता था। अब कारखाना लगाने के इसको इनको छूट दे दी गई, पर ये लोग क्या शैतानी करते थे कि जो हिंदू और मुसलमानों के छोटे बच्चे हुआ करते थे, अनाथ बच्चे, इनको ये <clears throat> सॉरी इनको ये पकड़ कर ले जाया करते थे और उनको ज़बरदस्ती ये ईसाई बना दिया करते थे। भाई चॉकलेट दे देते थे, कुछ भी दे देते थे और उनको ईसाई बना दिया करते थे। अब ये बात जब बादशाह को पता लगी, और बादशाह के कानों तक तो पहुंचनी थी भाई, ऐसा कोई बात हो रही है तो, तो बादशाह को पता लगा तो बादशाह को बड़ा बुरा लगा, यार मैं इनको यहाँ रहने दे रहा हूँ, इनको फैक्ट्री लगाने दे रहा हूँ, इनको मैं यहाँ रहने की आज्ञा प्रदान कर रहा हूँ, इनको गिरजाघर बनाने दे रहा हूँ, ये तो भाई गलत कर रहे हैं मेरी जनता के साथ में। तो बादशाह क्या करता है, बंगाल में भेजता है कासिम खां को, ठीक है, कासिम खां को भेजता है बंगाल का राज्यपाल बनाकर कि कासिम खां तुम जाओ और देखो ये लोग क्या गड़बड़ी कर रहे हैं। तो कासिम खां वहाँ पर जाता है और पुर्तगाली लोगों से बातचीत करता है, पुर्तगाली मानते नहीं है, तो पुर्तगाली लोगों को ये चारों ओर से घेर लेता है। तीन महीने तक घेरा चलता है और बाकायदा पुर्तगाली भी टक्कर देते हैं अच्छी खासी, मगर तीन महीने के घेरे के बाद में पुर्तगाली लोगों ने आत्मसमर्पण कर दिया। समर्पण करना ही था क्योंकि दस हज़ार से ज़्यादा पुर्तगाली लोगों को मार चुके हैं ये, और चार हज़ार से ज़्यादा बंदी बना लिए गए, और कुछ लोग तो इस्लाम धर्म जो है ग्रहण करके ही अपनी जान बचा पाए, है ना। इस पर शाही सेना से उस टाइम पे मुगल सेना और मुगल सेना का जो तोपखाना हुआ करता था बहुत सुदृढ़ हुआ करता था। वो तो आगे वाले राजाओं ने इसे बनाकर नहीं रखा, मेंटेन नहीं कर पाए, इसलिए अंग्रेजों से यह हार गए। नहीं तो मुगल बात ये जो सेना हुआ करती थी बहुत सुदृढ़ हुआ करती थी उस काल में। बाद में आगे जाकर इन लोगों ने क्या है कि थोड़ा टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट उसमें नहीं किया, तो पुर्तगाली लोग हार गए और बहुत सारे पुर्तगाली लोग मारे गए, ठीक है। इसलिए क्या हुआ, फिर शाहजहां ने इनको फिर हरा दिया इसमें, मतलब कासिम खान ने शाहजहां की ओर से इनको हरा दिया और इस प्रकार से पुर्तगाली लोगों के साथ भी युद्ध होता है। ये छेड़खानी कर रहे थे फालतू की हमारे देश में आके। अब देखते हैं उत्तर भारत को इसने ऑलमोस्ट जीत लिया, ठीक है, अच्छा खासा इसका शासन चल रहा है। अब इसका ध्यान कहाँ जाता है, दक्षिण भारत की ओर इसका ध्यान जाता है कि दक्षिण भारत में क्या चल रहा है, वहाँ मैं अपनी नज़र दौड़ाता हूँ एक बार। तो देखिए अहमदनगर, जहांगीर के काल में हमने देखा था कि अहमदनगर पर हमला किया जाता है और अहमदनगर का प्रधानमंत्री होता है मलिक अंबर, और मलिक अंबर जब तक प्रधानमंत्री रहता है वो मराठों के साथ मिलकर इनके नाक में दम करके रखता है मुगलों के, वो उसको पूर्णतया जीत नहीं पाते हैं। वो वहाँ पर छोटा सा घेरा डालते हैं, उसमें ही शहजादा खुर्रम को वो शाहजहां की उपाधि दे देते हैं, बड़ी पार्टियाँ करते हैं यहाँ पर राजधानी में है, उसमें कितने खुश हो जाते हैं। अब मलिक अंबर मर जाता है, मलिक अंबर की मृत्यु हो गई। अब बचा सुल्तान और मलिक अंबर का बेटा फतेह खां, इन दोनों के बीच में राड़ छिड़ जाती है, क्योंकि जब तक मलिक अंबर जिंदा था तब तक तो फतेह खान की भी अच्छी खासी चला करती थी, ठीक है, और मलिक अंबर जिंदा था तब तक ये सुल्तान जो हुआ करता था ये भी उसकी बात मलिक अंबर का सम्मान किया करता था। परंतु अब इनके बीच में ठन जाती है, इनके बेटों के बीच में, बेटे और सुल्तान के बीच में ठन जाती है। इसी फूट की वजह से शाहजहां को मौका मिल जाता है इनके बीच में हस्तक्षेप करने का। शाहजहां क्या करता है, महावत खां को दौलताबाद वहाँ पर भेजता है दक्षिण में, और महावत खां जो है वो दौलताबाद पर अधिकार कर लेता है। अधिकार करके जो वहाँ का सुल्तान होता है हुसैन शाह, हुसैन शाह को बंदी बना लिया जाता है, उसको भेज दिया जाता है ग्वालियर बंदी बनाकर, ठीक है। इस प्रकार से अहमदनगर में निजाम शाही वंश का अंत हो जाता है। परंतु देखिए ये शाहजी भोसले, वो शाहजी भोसले, कालोजी भोसले जो पीछे जो है इन्होंने भड़काया था, ठीक है, ये शाहजी भोसले ने क्या किया, निजाम शाही वंश को पुनर्जीवित करने के लिए इसने क्या किया, जो राजवंश का एक बालक हुआ करता था छोटा सा, उसको वापस गद्दी पर इनने बैठा दिया और कि भाई देखो हमारा तो ये ये राजा है, ये सुल्तान बनेगा, उसको सुल्तान इन्होंने शाहजी भोसले ने बनवा दिया, ठीक है। परंतु देखिए फिर से शाहजहां के सामने तो इनको समर्पण, आत्मसमर्पण करना पड़ गया और 1636 आते आते अहमदनगर को पूर्णतः नष्ट कर दिया गया और उसका प्रदेश जो था वो शाहजहां और बीजापुर इन दोनों ने आपस में बांट लिया, ठीक है। देखिए वो मैं आपको जब पढ़ा रहा था खानीजा लोधी, तो ये बीजापुर वाला और ये जो थे ये तो इन लोगों ने, इन लोगों से वो सहायता मांगने की कोशिश करता है पर वो सहायता नहीं करते हैं, है ना, वो हमने देख लिया था वहाँ पर। तो अहमदनगर को इस अब छिन्न भिन्न कर दिया जाता है और शाहजहां और बीजापुर का सुल्तान आपस में इसको बांट लेते हैं। देखिए ये शाहजी भोसले ये साथ किसका देता है, निजाम शाही वंश का साथ ही देता है अहमदनगर का, ठीक है। अब अहमदनगर को जीत लिया, थोड़े दिनों में बीजापुर का भी नंबर आ गया, ठीक है। बीजापुर का राजा हुआ करता था उस टाइम पर मोहम्मद आदिल शाह सुल्तान हुआ करता था। और ये क्या करता है, मुर्तजा निजाम के साथ ये मित्रता कर लेता है और मुगल सत्ता की अवहेलना ये करने लगता है कि मुगल सत्ता जो है उसके पहले ये बातें मानता था और वो बातें मानना भी बंद कर देता। अब आसफ खां जो है उसको भेजा जाता है दक्षिण में और आसफ जहाँ क्या करता है, आसफ खां बीजापुर को घेर लेता है और मराठे लोग हैं, देखिए बीजापुर का इन्होंने सहयोग किया था, ठीक है ना, बीजापुर का इन्होंने सहयोग किया था, ठीक है। तो देखिए मुस्लिम, अगर देखिए लोग अब क्या कह देते हैं कि हिंदू और मुस्लिम मराठों को और उनको हिंदू मुस्लिम में बांट देते हैं कि ये मुस्लिम और ये धर्म के लिए लड़ रहे थे। नहीं, इनका धर्म वो धर्म हिंदू मुस्लिम नहीं था, इनका धर्म सिर्फ सत्ता था। देखिए मराठे बीजापुर का साथ देते हैं, बीजापुर में तो मुस्लिम शासक हुआ करते थे और ये मुगल भी मुस्लिम हुआ करते थे, परंतु देखिए इन्होंने इन वाले मुस्लिम का साथ दिया। सबका अपना अपना जो है गठबंधन एक होता है, तो उसमें धर्म वाली कोई बात नहीं है। जैसे जैसे आप थोड़ा ज्ञान हासिल करते जाओ आपको पता लगेगा कि ये धर्म और जाति इससे कोई मतलब नहीं है, इनको मतलब है सिर्फ और सिर्फ अपनी सत्ता से, ठीक है। इसलिए क्या होगा कि मुगलों का ये प्रयास असफल हो गया क्योंकि मराठे भी मिल गए और इस बार बीजापुर भी मिल गए, ठीक है। अब इसकी वजह से गुस्सा आ गया शाहजहां को, किस पे, शाहजी भोसले पे। देखिए पहले खानजहां लोधी को फिर इसने हेल्प करी, अहमदनगर को हेल्प करी, इस बार ये बीजापुर को भी हेल्प करने आ जाता है। इसलिए पहले शाह, शाहजहां सोचता है कि इस शाहजी भोसले का इलाज करना पड़ेगा तभी बात आगे बढ़ सकती है, ठीक है। अब जो है शाहजी भोसले के ऊपर करी जाती है कार्रवाई, ठीक है। और गोलकुंडा और बीजापुर, देखिए अहमदनगर को पहले समाप्त किया जा चुका है, अब बचा बीजापुर और गोलकुंडा। तो बीजापुर और गोलकुंडा इनको वही इधर से फ़ोन करा जाता है, ठीक है, शाहजहां की ओर से कि महाराज बोल रहे हैं शाहजहां हम, और देखिए हम जा रहे हैं शाहजी भोसले की को हराने, तुम लोग जो है उसकी सहायता मत करना, नहीं तो रहपटे बजेंगे, आप बजेंगे लठ, ठीक है। अब ये वाली बात जो है क्या होता है, गोलकुंडा के शासक ने तो मान ली कि भाई साहब हम तो आप जानो और आपका काम जाने, हम तो बीच में कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे, मगर बीजापुर ये कह रहा है भाई दूध का कर्ज चुकाऊंगा मैं तो। दूध का कर्ज कैसे, क्योंकि यहाँ पर देखिए शाहजी ने बीजापुर का सहयोग किया था, तो दूध का कर्ज चुकाने के लिए बीजापुर जो है इसने शाही आज्ञा मानने से इनकार कर दिया। देखिए इसलिए क्या हुआ, अब मुगलों ने क्या किया, बीजापुर की राजधानी को घेर लिया और बीजापुर को पराजित कर दिया, क्योंकि ये अकेला पड़ गया और इसको पराजित नहीं कर सका ये बीजापुर वाले को, यानी पूर्णतः हरा नहीं पाए। तो इन्होंने मुगलों को जब गुस्सा आया तो इन्होंने क्या किया, आसपास का जो क्षेत्र था गढ़ के जो किला हुआ करता था उसके आसपास के क्षेत्र, उसमें खूब मार काट करी इन्होंने, आम जनता को मारा खूब। इसकी वजह से जनता को असहाय देख के बीजापुर का शासक जो था वो मजबूर हो गया मुगलों से संधि करने के लिए, और इस प्रकार से बीजापुर भी मुगलों के साथ संधि कर लेता है और 20 लाख रुपए फिर बीजापुर के सुल्तान को देने पड़ते हैं मुगलों को युद्ध क्षतिपूर्ति के हर्जाने के रूप में कि भैया तेरे वजह से हम लोग दिल्ली से यहाँ आए हैं, हमें जो 20 लाख का नुकसान हुआ वो कौन देगा, बीजापुर का सुल्तान। क्योंकि पहले तो हमने तुम्हें फ़ोन करके बोला, चिट्ठी लिख के तुझे बोला कि इसका साथ मत दियो शाहजी भोसले का, तूने क्यों साथ दिया है, अब तो 20 लाख रुपए तुझे देने पड़ेंगे। तो 20 लाख रुपए इसे 20 लाख देने पड़ते इस तो, है ना। वो मूवी नहीं थी एक, आ, कौन सी थी, है तो सही एक कॉमेडी मूवी, उसमें 20 लाख माँगता है वो। तो देखिए ये अहमदनगर है, ये बीजापुर है, ये बीदर, बरार और ये है अपना गोलकुंडा, है ना। ये पांच अवशेषी राज्य हुआ करते थे किसके, बहमनी साम्राज्य के, ठीक है। अब देखिए औरंगजेब को दक्षिण का फिर राज्यपाल के रूप में नियुक्त कर दिया जाता है। इसमें कोई ज़्यादा जानने वाली बात नहीं, इतना जान लीजिए कि औरंगजेब को दक्षिण का राज्यपाल नियुक्त कर दिया जाता है किसके द्वारा, शाहजहां के द्वारा। औरंगजेब को क्यों, क्योंकि औरंगजेब शाहजहां का बेटा हुआ करता था, ठीक है। अब देखिए सबका नंबर आ गया, अहमदनगर का आ गया। गोलकुंडा ने पहले बात मान ली थी इसलिए गोलकुंडा बच गया था, और बीजापुर ने नहीं मानी थी इसलिए बीजापुर का को तहस नहस कर दिया गया। अब बीजापुर के बाद में नंबर किसका आ गया, गोलकुंडा का। क्यों? क्योंकि गोलकुंडा का शासक ने जो पहले मुगलों के साथ संधि कर रखी थी, वो संधि के के अनुसार जो इनको वार्षिक कर देना था और वो कर जो है इन्होंने नहीं दिया। और साथ ही साथ इनका जो वजीर यानी प्रधानमंत्री हुआ करता था मीर जुमला, ये मीर जुमला क्या करता था, ये इसने अपनी सल्तनत की सीमाओं को भी बढ़ा दिया। और जब ये सल्तनत की सीमा बढ़ाएगा इसका मतलब क्या होगा कि वो सल्तनत की सीमा कहाँ बढ़ी, मुगलों के क्षेत्र में बढ़ी, इसलिए इसके विरुद्ध भी फिर कार्रवाई करनी पड़ जाती है। और 1656 में फिर गोलकुंडा के शासक को बहुत सारी धनराशि और प्रदेश देकर मुगलों से संधि वापस अपनी करनी पड़ती है। साथ ही साथ अपनी बेटी की शादी करवानी पड़ती है औरंगजेब के बेटे से, ठीक है। और यह संधि पर लिखवा लिया जाता है कि जो हमारा मतलब जो दामाद है तुम्हारा, वही तुम्हारा उत्तराधिकारी होगा, यानी औरंगजेब का बेटा तुम्हारा उत्तराधिकारी होगा, ये वाली बात संधि में लिखवा ली जाती है, ठीक है। अब ये जो मीर जुमला था ना, ये मीर जुमला पहले इनका प्रधानमंत्री हुआ करता था, इनका गोलकुंडा का, इसकी बात जो है इनसे बिगड़ जाती है और इसलिए ये जो है मुगलों के पक्ष में हो जाता है। और तभी कोहिनूर ये हीरा जो है वो भेंट करता है शाहजहां को, जो कि आज लंदन की महारानी के पास जो है कोहिनूर का हीरा है, वो हीरा जो है इसी मीर जुमला ने फिर दे दिया था, कहाँ, इसको शाहजहां को दे दिया था, क्योंकि इसकी बात यहाँ पर बिगड़ गई थी, ठीक है। अब बीजापुर के साथ भी औरंगजेब के संबंध मित्रतापूर्ण नहीं थे। क्यों नहीं थे? क्योंकि जो मोहम्मद आदिल शाह था वो दारा का पक्ष ले रहा था, हाँ, दारा औरंगजेब का भाई था, और उत्तराधिकार का में जो है औरंगजेब का साथ नहीं दे रहा था ये बीजापुर, और ये बीजापुर वाला किसका साथ दे रहा था, दारा का साथ दे रहा था, इसलिए औरंगजेब को तो बिल्कुल बुरा लगेगा, ठीक है।
इसलिए क्या हुआ, जब आदिल शाह की मृत्यु हुई, बीजापुर का शासक था मोहम्मद आदिल शाह, उसकी मृत्यु के बाद उसका 19 वर्षीय बेटा जब राजा बना तो औरंगजेब ने बीजापुर पर आक्रमण कर लिया और उसका जो क्षेत्र हुआ करता था बीदर और कल्याणी, इस पर वो अधिकार कर लेता है और बीजापुर को फिर संधि के लिए बाध्य होना पड़ जाता है। हालांकि अभी तक भी संधि करने के पक्ष में तो औरंगजेब नहीं रहता है। औरंगजेब चाहता कि मैं तो युद्ध करूं और पूरा इसे लूट लूं, परंतु <clears throat> एक मिनट पानी पी लूं। परंतु एकदम से इसे खबर मिलती है कि बापूजी बीमार है। कहाँ पर? आगरा में, मतलब अपनी राजधानी में बापू बीमार है। आगरा राजधानी नहीं हुआ करती थी, शाहजहां के काल में दिल्ली राजधानी हो गई थी। तो जो दिल्ली का लाल किला है वो शाहजहां ने बनवाया था। तो भाई बापू बीमार है तो इसको जैसे पता लगा तो ये वहाँ से सब कुछ छोड़ छाड़ के संधि करके वहाँ से सीधा निकल पड़ता है राजधानी की ओर, क्योंकि इसको राजा बनने की ज़्यादा जिद थी, ठीक है, इसलिए इसको वहाँ पर संधि करनी पड़ जाती है। अब देखिए मुगल साम्राज्य को कंधार की हानि भी हो जाती है। कंधार की हानि तो मैंने आपको बताया कि जहांगीर के काल में हो जाती है, खुर्रम को भेजा जाता है, खुर्रम मना कर देता है और शाह अब्बास पहले तो कस्में खाता है दोस्तों की, बाद में पीछे से खंजर घोंप के वो लूट लेता है उधर, ठीक है। अब होता क्या है, फारस का जो शाह होता है शाह अब्बास, वो क्या करता है, अली मर्दान खां होता है, उसको अली मर्दान खां नाम का एक आदमी होता है, उसको कंधार का राज्यपाल नियुक्त कर देता है। और इधर जब 1638 में मुगल जो है वो कंधार पर विजय की तैयारी कर रहे होते हैं तो अली मर्दान खां को जो खबर पता लगती है तो वो फ़ोन करता है फारस के राजा के पास कि महाराज इधर ये मुगल मेरे पे हमला करने वाले हैं, आप एक काम करो, आ, सेना भेज दो उधर से मेरी सहायता के लिए। मगर ये जो शाह था फारस का, इसको और अली मर्दान खां के बीच में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग जो है वो हो जाती है। इसकी वजह से ये अली मर्दान खां को कैद करने की कोशिश करता है मगर कर नहीं पाता। ये वाली बात भाई दिल पे लगती है, भाई के दिल पे लग गई अली मर्दान खां के। तो अली मर्दान खां के दिल पे लगी तो ये क्या किया, इसने फ़ोन करा मुगलों को कि भाई साहब मैं आपके पक्ष में हूँ, आप तो आओ और कंधार को ले लो। इसलिए मुगल आसानी से गए और कंधार को ले लिया। और कंधार को लेने के बाद अली मर्दान खां को भी तो कुछ मिलेगा, तो मुगल दरबार में उसका स्वागत किया जाता है, बढ़िया पार्टी वार्टी उसे करवाई जाती है और काबुल और कश्मीर का उसे राज्यपाल बना दिया जाता है, इस क्योंकि इसने कंधार उनको सौंप दिया था। अब देखिए थोड़े दिनों बाद में फारसी लोग वहाँ पर आक्रमण करते हैं और मात्र सत्तावन दिन में वो वापस इनसे ले लेते हैं कंधार। कौन? जो फारस का शाह होता है वो मुगल आत्मसमर्पण वहाँ कर देते हैं। उसके बाद देखिए औरंगजेब वगैरह, शाहजहाँ वगैरह, सॉरी औरंगजेब को भेजा जाता है वहाँ पर युद्ध करने के लिए। साथ ही साथ इसका भाई होता है आ, ये औरंगजेब को भेज दिया, साथ साथ दारा जो होता है उसको भेजा जाता है। दारा तो बड़ी उसके साथ कहता है, बड़ा कॉन्फिडेंस, ओवर कॉन्फिडेंस में आके कहता है कि सात दिन दे दो बापू, सात दिन, सात दिन के अंदर अंदर कंधार आपको ला के दूंगा, क्या बात करते हो आप, जान दे देंगे इसके लिए। तो सात दिन के बाद बोल के जाता है और सात दिन कभी इसके होते नहीं हैं और फाइनली इसको वापस आ जाना पड़ता है। इस प्रकार से कंधार देखिए फाइनली इनके हाथों से निकल ही जाता है, ठीक है। तो कंधार निकल इनके हाथों से निकल गया। अब है बल्ख और बदख्शां। ये बल्ख और बदख्शां कहाँ पड़ता है पहले तो मैं आपको मैप में बता दूं। ये है अपना पड़ोसी देश, प्यारा तो वैसे देश तो प्यारा ही है, देशवासी भी प्यारे हैं, पर यहाँ पर शासन जिसका चल रहा है अभी वो, इसकी हुकूमत जहाँ चल रही है वो अभी प्यारा नहीं है, नाम मैं नहीं लूँगा, ठीक है। तो देखिए ये है बल्ख और ये है बदख्शां। ये यहाँ पर अपना भारत जो है यहाँ से इसकी सीमा टच होती है। तो ये बल्ख, ये बल्ख है और ये बदख्शां है, ठीक है। और यहाँ पर आप थोड़ा सा और देख लीजिए, ये बामियान यहाँ पर बुद्धा की मूर्ति हुआ करती थी, बाद में तोड़ दिया था। ये गोर, ये गजनी है ना, मोहम्मद गजनवी, मोहम्मद गोरी, ये यहीं से आया किए आए, आए थे, ठीक है। ये कंधार है देखिए यहाँ पर, ठीक है। ये थोड़ा सा जानकारी यहाँ से हमने ले ली। अब चलते हैं बल्ख और बदख्शां के ऊपर। बल्ख और बदख्शां के जीतने के लिए भी मुराद को भेजा जाता है, मुराद शहजादा होता है और अली मर्दान को साथ में भेजा जाता है, ठीक है। परंतु मुराद की मुराद जो है वो पूरी नहीं हो पाती है, वो बल्ख और बदख्शां को नहीं जीत पाता है। फिर औरंगजेब को और शुजा को भी भेजा जाता है, मगर वो भी इसको नहीं जीत पाते हैं। पर एक इतिहासकार हुए हैं सर यदुनाथ सरकार, वो तो कहते ही हैं कि ये लोग इस चक्कर में लड़ते रहे कि वहाँ से इनको आमदनी तो होने वाली थी बाईस लाख की और इन्होंने खर्चा वहाँ पर कितना कर दिया, चार करोड़ का इन्होंने खर्चा कर दिया। तो ये इतना मतलब ये घाटे वाला ही सौदा इनके लिए रहा, वो जीत भी नहीं पाए और इतना इनको आमदनी भी होती तो बाईस लाख की और खर्चा इनका ऑलरेडी चार लाख चार करोड़ हो गया, ठीक है। तो ये बल्ख और बदख्शां भी इनके हाथों से निकल गए, ये जीत इसे नहीं पाए, कंधार निकल गया, बल्ख और बदख्शां नहीं जीत पाए, ठीक है। अब देखिए सब बाहर का तो सब ठीक है, दक्षिण वाले राज्यों को इन्होंने जीत लिया, कंधार चलो निकल गया, बल्ख बदख्शां ये नहीं जीत पाए, वो देखिए कहाँ अफगानिस्तान के पास पड़ता है, ठीक है। अब हो जाता क्या है कि घर में ही लड़ाई शुरू हो जाती है। शाहजहां बीमार पड़ जाता है, बीमार पड़ जाता है शाहजहां, तो अब उसके मृत्यु की अफवाहें भी उड़ने लगती है कि शाहजहां मर गया, शाहजहां मर गया। इसलिए सारे जो शहजादे थे वो राजधानी में इकट्ठा होना शुरू हो जाते हैं और ये अपनी अंतिम वसीयत बना देता है शाहजहां। और शाहजहां की उस टाइम पे देखिए चौदह संतानों में से सात संतानें जीवित हुआ करती थी, जिसमें चार तो बेटे थे और तीन उनकी बेटियां, उसकी बेटियां भी हुआ करती थी। चार बेटों में देखिए दारा शिकोह, जिसे दारा कहते हैं हम लोग ऐसे नॉर्मली, तो दारा तैंतालीस साल का था और सबसे बड़ा यही था। फिर शुजा था इकतालीस साल का, फिर औरंगजेब उनतालीस साल का और मुराद, जिसकी मुराद कभी पूरी नहीं हुई, ये था तैंतीस वर्ष का, ठीक है। इस प्रकार से चार इसके बेटे थे और तीन इसकी बेटियां हुआ करती थी, जहां आरा, रोशन आरा और गोहन आरा। तो सात बेटे, सात संतानें इसकी अभी भी जीवित थी। परंतु शाहजहां किसको अपना उत्तराधिकारी चुनता है? वो दारा को चुनता है। दारा इसका प्रिय पुत्र हुआ करता था और सबसे बड़ा भी था, तो दारा को ही अपना उत्तराधिकारी चुन लेता। मगर ये नागवार गुजरती है किसे? औरंगजेब को, कि नहीं राजा तो बनूंगा मैं ही, नहीं, राजा तो बनूंगा मैं ही, क्या बात है, ठीक है। इसने क्या हुआ, जैसे ही इसने शाहजहां को उत्तराधिकारी घोषित किया, अब युद्ध शुरू हो जाता है सारे भाइयों के बीच में। मैं राजा बनूंगा, तू कैसे बन जाएगा, मैं बढ़िया हूँ, मैं बनूंगा। सबसे पहले शुजा और दारा के बीच में लड़ाई होती है। शुजा और दारा के बीच में लड़ाई होती है, इसमें जीत जाता है कौन, दारा जीत जाता है, शुजा, शुजा इसमें हार जाता है। फिर क्या होता है, दारा और औरंगजेब का के बीच में युद्ध होता है धर्मत का मैदान में, ये उज्जैन के आसपास पड़ता है। तो दारा और औरंगजेब के बीच में युद्ध होता है धर्मत के मैदान में, यहाँ दारा हार जाता है। फिर थोड़े दिनों बाद में दारा और औरंगजेब में फिर युद्ध होता है और सामूगढ़ में, और इसमें भी दारा हार जाता है। चौथा युद्ध होता है औरंगजेब और शुजा के बीच में, इसमें औरंगजेब जीत जाता है, ठीक है, यानी शुजा भी इसमें हार जाता है। शुजा देखिए यहाँ भी हार चुका है दारा से भी, और शुजा किससे, औरंगजेब से भी हार चुका है। अब फिर लास्ट युद्ध होता है देवराई का युद्ध, देवराई घाटी में, यहाँ पर होता दारा और औरंगजेब के बीच में, और यहाँ पे भी दारा हार जाता है। और इस बार दारा को पकड़ के बंदी बना लिया जाता है और उसको बाद में उसको मरवा दिया जाता है, क्योंकि ये पूरा प्रतिद्वंदी यही था, मुख्य प्रतिद्वंदी औरंगजेब का, तो इसको मरवा दिया जाता है कि काम ही खत्म करते हैं, कल को फिर से ये सल्तनत में हिस्सा मांगने लगे, ठीक है। अब औरंगजेब ने क्या किया, शाहजहां को भी कैद कर लिया, क्योंकि शाहजहां को ये मंजूर नहीं था कि ये ऐसा हो, मैं मैंने तो अपनी वसीयत में दारा को राजा बनाया, तूने दारा को मरवा दिया, तो इसको क्या किया जाता है, मतलब दारा को पकड़ लिया, उसके साथ युद्ध किया, तो दारा को की वजह से ये दुखी था शाहजहां, तो शाहजहां को अब कैद कर लिया जाता है और वही शाह बुर्ज का किला इसका आगरा का, वहाँ पर इसको बंद कर दिया जाता है, ठीक है। और इसी देखिए कैद में ही इसकी मृत्यु हो जाती है शाहजहां की चौहत्तर वर्ष की आयु में। और इसको तो बेचारे को दफनाते भी जो है मुमताज़ महल के पास, मुमताज़ महल जो है उसकी समाधि के पास में ही दफना देते हैं इसे, ताजमहल में ही। इसके जो नौकर होते हैं वहीं इसे दफनाते हैं, इसको तो दफनाने का बेचारे को वो भी नसीब नहीं होता है, ठीक है। और औरंगजेब ने क्या किया, अपने तीन भाइयों को रास्ते से हटा दिया था। मुराद जो था, जिसकी मुराद कभी पूरी नहीं हुई थी, उसको एक दिन बुलाया जाता है पार्टी पर। पार्टी करता है औरंगजेब की मुराद को बुलाता, मुराद तू आ इधर, पार्टी करते हैं बैठ के बढ़िया भाई भाई। अब इसको बुलाकर इसको नशे जो है इसको दारू वारू पिला के इसको बंदी बना लिया जाता है। बाद में इसको ग्वालियर भेज के वहाँ पर इसकी हत्या करवा दी जाती है। शुजा जो है वो पराजित होकर अराकान भाग गया, ये तो बच गया, मतलब यहाँ से तो बच गया, परंतु आगे जाके वहाँ पर मघ लोग थे, उन लोगों ने इसकी हत्या कर दी। अब दारा शिकोह का बेटा होता सुलेमान शिकोह, ये भाई मेरे बापू को तुमने मार दिया, मैं बाप का भाई का सबका बदला लेगा तेरा सुलेमान। तो सुलेमान जो है ये बकवास कर रहा होता है, तो इसको क्या कर लिया जाता है, बंदी कर ली बना लिया जाता है। और ग्वालियर के किले में देख सारे कांड देखो ये ग्वालियर के किले में करते हैं, वहाँ पर इसको बंदी बनाकर ज़बरदस्त इसको अफीम खिलाई जाती है, ड्रग्स दिया जाता है। वो मेरे ड्रग्स दो ड्रग्स दो, ये मांगता नहीं है पर इसे ड्रग्स देते हैं ज़बरदस्ती, और ड्रग्स खिला खिला के इसको मार डाला गया सुलेमान शिकोह को। और दारा का एक और बेटा था सिफर, सिफर जो था ये बड़ा भाग्यशाली निकला, इसको थोड़ा सा ये दिमाग वाला था, इसने कह दिया औरंगजेब से कि मैं आपके पुत्र से विवाह करना चाहता हूँ, विल यू मैरी मी, इसके पुत्र से कहता है, और ये दोनों मान जाते हैं। इसलिए देखिए औरंगजेब की बेटी से शादी करने के चक्कर में सिफर तो बच निकलता है, है ना। इस प्रकार से शाहजहां के बाद में राजा कौन बन गया, औरंगजेब, है ना। तो आज का लेक्चर हम यहीं समाप्त कर देते हैं। कल का जो लेक्चर होगा उसमें हम जानेंगे एक और राजा के बारे में, औरंगजेब के बारे में। देखिए आप किसी को लग सकता है कि सर इतना पढ़ा रहे हैं, ये ऐसा तो यूपीएससी में पूछते ही नहीं है, यूपीएससी का कोई भरोसा नहीं है। टू बी सेफ आपके पास जब तक टाइम है तब तक इसे तब तक आप इसे पढ़ सकते हो, और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो देखिए अकबर के बारे में तो आपको जानना जरूरी है ही ये सारी बातें। और उससे पहले कि जब तक आप एक एक राजा के बारे में नहीं जाओ जानोगे ना, कम से कम एक बार तो आपके पास एक बार तो आपको टाइम ये देना ही पड़ेगा। तब तक क्या है कि वो कहानी आपके दिमाग में बनेगी नहीं, तो फैक्ट्स आपको याद नहीं होंगे। बैकग्राउंड जब तक आपको याद नहीं होगा तब तक वो फैक्ट्स जो है वो आपके दिमाग में रहेंगे नहीं। ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपको काम तो आएगा, क्योंकि पहले कौन सा राजा आया, बाद में कौन सा राजा आया, कौन से राजा को टाइम मिला, कौन से राजा को टाइम राज करने का नहीं मिला, कौन सा राजा है वो तो लड़ने बगैर भागने में ही लगा रहा। ये देखिए डायरेक्टली इनडायरेक्टली यूपीएससी में क्वेश्चन सॉल्व करने में आपके काम आते हैं। और यूपीपीसीएस हो गया, आरएएस जैसे एग्जाम हो गया, वहाँ पर तो सीधे सीधे यहाँ से क्वेश्चन बनते भी हैं। ठीक है, तो आज का लेक्चर हम यहीं समाप्त करते हैं। इस लेक्चर की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप जाइए LERNIFY-Unlocking Knowledge के नाम से टेलीग्राम पर अपना चैनल है, यहाँ से आप स्कैन भी कर सकते हैं। ठीक है, और अगर आपको ये अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको कोई सलाह लेनी हो या कोई सलाह आपको देनी हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में हमें लिख सकते हैं, और बड़े ही लोकतांत्रिक ढंग से हम अपने इस छोटे से परिवार को आगे बढ़ाएंगे। नमस्ते, धन्यवाद।